हाय एवरीवन, आज का मेरा वीडियो है rakhivlog। तो आई होप ये आपको पसंद आएगा। लास्ट तक वीडियो को आप देखना, बहुत कुछ देखने को मिलेगा आपको। आज है संडे और कल मंडे को होगी राखी। तो यहाँ पे मैं जा रही हूँ अपने दूसरे घर पे राखी सेलिब्रेशन के लिए। तो बहुत टाइम बाद मैं घर से बाहर निकल रही हूँ, लॉकडाउन की वजह से कहीं पे आना जाना नहीं हो पा रहा था। और ये देखो बच्चे भी काफ़ी टाइम बाद घर से बाहर निकल रहे हैं। ये है सानू मेरी डॉटर। और आप देख रहे हैं मौसम जो है वो भी काफ़ी अच्छा है, बारिश होने वाली है लग रहा है। और इसके बाद घर पे पहुँचते पहुँचते शाम हो गई। तो यहाँ पे बन रहा था नाश्ता। तो यहाँ पे नाश्ते में गर्मा गर्म पोहे और चाय थी। तो नाश्ता करने के बाद अब जो है हम लोग, मैं और मेरी देवरानी, हम दोनों करेंगे डिनर की तैयारी। तो यहाँ पे मैं आपको ज़्यादा नहीं दिखाऊंगी, बस थोड़ा बहुत आपको जो है कुकिंग का दिखा देती हूँ। यहाँ पे मटर पनीर और बटर नान यहाँ पे रात के डिनर के लिए बना था। उसके बाद नेक्स्ट डे मैं आपको दिखाती हूँ राखी सेलिब्रेशन का। तो सबसे पहले जो मेरे बच्चे हैं उन्होंने अपनी राखी सेलिब्रेट की। तो यहाँ पे ये है शौर्य और यहाँ पे आप येलो ड्रेस में देख रहे हैं, इन, इनका नाम है आरजू और हम इनको प्यार से सोमू बोलते हैं। तो तो पहले मैं आपको अपने बच्चों की राखी सेलिब्रेशन दिखाती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने और मेरे भाई ने कैसे राखी सेलिब्रेट की। और साथ ही मैं लास्ट में वीडियो में कहीं और घूमने जा रही हूँ, वो जगह भी आपको मैं ज़रूर दिखाऊंगी। अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैं कहाँ गई थी। तो देखिए यहाँ पे सोमू की दादी माँ सोमू को बता रही हैं कि, कि किस तरह से राखी बांधनी है। बिल्कुल सोमू वैसे ही कर रही हैं, बिल्कुल टॉम एंड जेरी के जैसे हैं ये चारों। देखिए यहाँ पे राखी बांध रहे हैं एक दूसरे को, लेकिन फिर भी इनकी जो है लड़ाई वो चालू है राखी को ही लेकर कि लाइट वाली राखी है तो भैया को हम नहीं बांधेंगे, हम खुद ही ले लेंगे उसको। उसके बाद यहाँ पे शौर्य को राखी बांध रही हैं पंछी, और ये सबसे छोटी हैं और ये बहुत ही ज़्यादा बातें करती हैं और इनको जो है मेकअप करवाना बहुत पसंद है। पूरी रात इन्होंने मुझे परेशान करके रखा था कि बड़ी मम्मी कल मेरा जो है मेकअप कर देना, मुझे तैयार कर देना, मुझे ये लगा देना, वो लगा देना। बहुत ज़्यादा इन्होंने मुझे रात भर पकाया। मैंने बोला ठीक है मॉर्निंग में मैं आपको जो है मेकअप करके तैयार कर दूँगी। तो देखिए मॉर्निंग में इन्होंने थोड़ा सा मुझसे मेकअप भी <laughs> करवाया हुआ है। और उसके बाद अब जो है शौर्य को राखी बांधेंगी सानू। तो ये जो बच्चों की राखी सेलिब्रेशन की क्लिप है ये मुझे बहुत अच्छी लगी, तो इसलिए मैंने सोचा आप सबके साथ भी इसे शेयर करूँ। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और अगर आपको ये मेरा ब्लॉग है जो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगेगा यानी लास्ट तक अगर आप इसे देखेंगे तो आप मुझे कमेंट करके बताना। अगर आपको और भी मेरे ब्लॉग देखना चाहते हैं तो मैं बनाने की कोशिश करूँगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे सानू भी वही लाइट वाली राखी बांध रही भैया को। ऐसी लाइट वाली राखी है तो बच्चों को क्या है इसमें थोड़ा इंटरेस्ट आ जाता है और वो इजीली बंधवा लेते हैं। और इसके ऊपर जो कुछ कार्टून होते हैं बने, और उसके बाद आप इसको प्रेस करेंगे तो इसमें लाइट जलती है। तो इस तरह की राखी से बच्चे काफ़ी खुश हो जाते हैं।
देखिए यहाँ पे मैं जा रही हूँ मेरी मम्मी के घर पे और उसके बाद मैं आपको दिखाऊँगी कि वहाँ पर क्या क्या हुआ। तो देखिए सबसे पहले हम पहुँचे तो पहुँचने के बाद यहाँ पे ये है मेरी भतीजी माही और अब ये जो है शौर्य को राखी बांधेंगी। सुबह से इंतज़ार कर रही थी अपने भाई का राखी बांधने के लिए। तो अब यहाँ पे इनको इनकी दादी यानी कि मेरी मम्मा बता रही हैं कि आप कैसे राखी बांधो। शौर्य भी थोड़ा माही को बता रहे हैं कि किस तरह से राखी बांधनी है, क्योंकि अभी अभी वो चार लोगों से राखी बंधवा के आ रहे हैं तो उनको एक्सपीरियंस हो गया है कि पहले क्या करना है। उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं माही चावल वाली राखी शौर्य को बाँध रही, जो मैंने आप सबके साथ लास्ट वीडियो में शेयर की थी। अब मैं मेरे भाई को राखी बाँध रही हूँ और हम दोनों करीब सात आठ साल बाद जो है राखी मना रहे हैं, क्योंकि हमारे गाँव में कोई बुढ़े अंकल अंकल थे यानी दादाजी थे तो वो ऑफ़ हो गए थे। तो जिसकी वजह से जो है राखी बन, मनाना बंद हो गया था। तो लास्ट ईयर किसी गाय को बच्चा हुआ तो उसकी वजह से जो है रक्षाबंधन वापस से मनाना स्टार्ट हो गया। इसके लिए हम दोनों काफ़ी हंस रहे आप देख रहे होंगे। और उसके बाद इस तरह से जो है मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से अपनी राखी सेलिब्रेट की। और आप देख रहे हैं मैंने बहुत ही कम जो है मेकअप भी किया हुआ है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि टाइम नहीं मिलता है तो वाकई में मुझे भी बहुत कम टाइम मिला क्योंकि बच्चों की पहले राखी सेलिब्रेशन करनी थी और उसके बाद फिर उतनी दूर से यहाँ पे आना था जिसकी वजह से टाइम कम मिला। उसके बाद आप देख रहे हैं भाई ने मुझे पैसा दिया और उसके बाद उसने ये मेरे लिए साड़ी लेके आई थी जो मुझे बहुत पसंद आई। और उसके बाद अब मैं जा रही हूँ थोड़ा सा बाहर घूमने के लिए। तो चलिए आप भी मेरे साथ आ जाइए। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप बहुत ही ज़्यादा ग्रीनरी है क्योंकि बारिश का मौसम है तो यहाँ पे ग्रीनरी हो जाती है। और उसके बाद जो है मौसम भी थोड़ा बारिश वाला हो चुका है, बारिश होने वाली है तो इसकी वजह से आप देख रहे हैं थोड़ा सा जो है क्लियर नहीं आ रहा है वीडियो में भी। और उसके बाद मैं थोड़ा सा ऐसे ही जो है राउंड लगाते लगाते कहीं और पहुँचने वाली हूँ तो लास्ट तक आप ज़रूर देखना। और उसके बाद अगर आपको वीडियो यूज़फुल सॉरी वीडियो पसंद <laughs> आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, यूज़फुल क्या लगेगा इसमें। ये तो बस मैंने ऐसे ही सोचा कि आप सबके साथ एक बार शेयर करूँ। और उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है हवा भी काफ़ी अच्छी चल रही है। इस टाइम जो है दोपहर के तीन बज रहे हैं। और जैसा कि सावन का लास्ट सोमवार है तो आज मेरा फास्ट है। तो यहाँ पे राउंड लगाते लगाते मैं पहुँच गई हूँ मंदिर। और जैसा कि तीन बज रहे हैं तो मंदिर में जो है वो शिव जी का भी श्रृंगार नहीं हुआ है। नहीं तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं इस शिव जी की शिवलिंग को इसका इतना अच्छा श्रृंगार होता है कि आप देखते रह जाएँगे। उसकी पिक अगर मेरे पास होगी तो मैं साइड में लगा दूँगी। उसके बाद यहाँ पे मैं जा रही हूँ मंदिर के अंदर और बस ऐसे यहाँ पे कुछ फूल वूल मिल नहीं रहे थे तो सिर्फ मैंने दूध मिल रहे थे तो दूध लेकर शिव जी को चढ़ा दिया। और यहाँ पे जो मंदिर में है सभी देवी देवता हैं। और इसके बाद यहाँ पे रुद्राभिषेक होने वाला था तो उसकी ही तैयारियाँ चल रही थी। और अभी चार भी नहीं बजे मैंने आपको बताया तो चार बजे यहाँ पे जो है शिव जी का भव्य श्रृंगार होता है, बहुत ही अच्छा श्रृंगार करते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखिए आप पंडित जी कुछ मंत्रोच्चारण कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा।
मङ्गले शिवे तदेव।
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं कर्पूरगौरं करुणावतारं संसार।
घर लौटते टाइम मुझे रास्ते में पिक दिखाई दी तो मैंने इनकी भी वीडियो ले ली। और उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं मैंने अपने पैरों में कलर लगाया हुआ है। तो हमारे में जब फास्ट रखते हैं तो कलर लगाते हैं, तो इसलिए मैंने भी लगाया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं छोटे छोटे पपी हैं, ये भी बहुत क्यूट हैं। और उसके बाद बारिश होनी स्टार्ट हो गई थी तो मैं फटाफट अब घर पे जा रही हूँ। देखिए अब रात के बज रहे हैं आठ और यहाँ पे बन रहा है साबूदाने का वड़ा फलहार के लिए। और इसमें हम सेंधा नमक यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि नमक किसी भी फास्ट में नहीं खाना चाहिए।